नमस्कार दोस्तों, इस video में हम आपको बताएंगे कि आप अपने YouTube channel पर short video upload सही तरीके से कैसे कर सकते हैं। कुछ क्रिएटर सीधी ही वीडियो upload करके छोड़ देते हैं, जिससे कि दोस्तों उसमें व्यू काफ़ी कम आते हैं। दोस्तों इस video में पूरी जानकारी दी जाएगी जिससे कि आपके short video के व्यू बढ़ सकते हैं। short video upload करने के लिए दोस्तों पहले हम अपने फ़ोन में youtube को ओपन करेंगे, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों इस प्लस के निशान पर आपने ओके करना है। इसके बाद में देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे क्रिएट ए short, इस पे आपने क्लिक करना है। फिर आपका दोस्तों कैमरा ओपन हो जाएगा यहाँ पे youtube का। यहाँ से आप दोस्तों सीधी वीडियो भी बना सकते हैं जैसे Instagram पर बनाते हैं। अगर गैलरी में आपकी वीडियो है तो वो भी आप यहाँ से पोस्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर अब ऐसे वीडियो बनाओगे आप या कोई पोस्ट करोगे अपनी गैलरी से तो वो पंद्रह सेकंड की ही वीडियो बनेगी, ठीक है। दोस्तों अगर आपकी वीडियो पंद्रह सेकंड से बड़ी है तो यहाँ से आप उसका टाइम बता सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से दोस्तों मैं आपको गैलरी में वीडियो है जो उसको पोस्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आपकी गैलरी की सारी वीडियो आ जाएगी, ठीक है। जो पोस्ट करना चाहते हैं आप पोस्ट कर सकते हैं उस पर क्लिक करके। इसके बाद में दोस्तों कुछ इस प्रकार से वीडियो यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। यहाँ से दोस्तों आपको वीडियो में अगर आगे या पीछे से काटनी है, छोटी करनी है तो यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ से आप डन कर देना। इसके बाद में दोस्तों इस प्रकार से आ जाएगा आपके सामने। अगर आप दूसरी भी वीडियो इसके साथ में जोड़ के upload करना चाहते हैं, छोटी छोटी दो वीडियो है, तो यहाँ से आप दूसरी भी ऐड कर सकते हैं। फिर इस ठीक के निशान पे आपने क्लिक करके आगे बढ़ना है। फिर कुछ इस प्रकार से आ जाएगा यहाँ पे। अगर आपने दोस्तों सीधी upload करनी तो नेक्स्ट पे करके आप upload कर सकते हैं, या आपने कोई म्यूजिक ऐड करना है इसके अंदर तो यहाँ से आप कर सकते हैं। यहाँ से आप कुछ लिख सकते हैं और यहाँ से आप इसके फिल्टर लगा सकते हैं। दोस्तों वीडियो पर गाना लगाने के लिए यहाँ पे आपने क्लिक करना है, कुछ इस प्रकार से फिर आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी सारे गाने आ जाएंगे, जो लगाना चाहते हो लगा सकते हैं, सर्च करके भी आप यहाँ से लगा सकते हैं, ठीक है। जो गाना लगाना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करके आप सुन भी सकते हैं दोस्तों, ठीक है। इसके बाद में इस तीर के निशान पे क्लिक करके आगे बढ़ना है, गाना आपका लग जाएगा वीडियो पे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके आप जहाँ से गाना लगाना चाहते हैं वहाँ से आप सेट करके अपनी वीडियो के अंदर लगा सकते हैं। फिर यहाँ से आपको डन कर देना है, ठीक है। अगर आप डिलीट करके दूसरा लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है और इसके ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं आप डिलीट का निशान, इस पे आपने क्लिक करके डिलीट कर देना है। दोस्तों जब आप यहाँ से सॉन्ग निकालते हैं, अगर आपको कोई सॉन्ग पसंद आता है उसको आप दूसरी रील में भी उपयोग करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके आप यहाँ से सेव कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सेव का ऑप्शन है, यहाँ पे आपके सॉन्ग सेव हो जाएंगे जो आपने सेव करे होंगे, ठीक है। अभी इसको यहाँ से काट देते हैं। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आप टेक्स्ट का ऑप्शन देख सकते हैं, इस पर आप क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने आएगा, ठीक है।
यहाँ पे आप किसी भी कलर में कोई भी अगर टेक्स्ट लिखना चाहते हैं, नाम वगैरह, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ से आप दोस्तों इसका कलर चेंज कर सकते हैं जो अगर करना चाहते हैं, ठीक है। ऊपर से आप देख सकते हैं यहाँ पे, इससे आप डिज़ाइन चेंज कर सकते हैं इसका, ठीक है। इसके बाद में यहाँ से आप डन कर सकते हैं। इस नाम के ऊपर टच करके आप इसे कहीं भी अगर अपने वीडियो में एडजस्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करके दोस्तों कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। जो टेक्स्ट ऐड किया होगा आपने वीडियो में उसे कितने टाइम पे लगाना आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। इसके बाद में यहाँ से आप डन करके उसे सेव कर दें। यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों आप अपनी वीडियो में फ़िल्टर का यूज कर सकते हैं, ठीक है, जैसे Instagram पे हम करते हैं। फिर यहाँ से इसे डन करके सेव कर दे, कोई भी फ़िल्टर लगा के। इस प्रकार से दोस्तों अगर short वीडियो बनाते हैं तो उसमें एडिटिंग कर सकते हैं आप, ठीक है। इसके अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन हैं जो मैंने बता दिया आपको। अब इसको YouTube पे upload करने के लिए इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है। इसके बाद में देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों short video में भी अब थंबनेल लगा सकते हैं, पहले इसमें थंबनेल नहीं लगा सकते थे, ठीक है, जो कि स्क्रीन पे लोगों को शो होगा। थंबनेल को आप गैलरी से नहीं लगा सकते दोस्तों, जो आपने गैलरी में बना के सेव किया है, ठीक है। आपको वीडियो के अंदर ही ऐसा कुछ ऐड करना पड़ेगा जो कि आप स्क्रीन पे दिखाना चाहते हैं। जब YouTube पर आपकी वीडियो जाएगी कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं इस फोटो में, तो वहाँ पे जो दिखेगा वो आप एडजस्ट कर सकते हैं अपनी वीडियो में ही, ठीक है। वीडियो से ही आपने एडजस्ट करना है, वीडियो में आप पहले ही कोई बना के ऐसा थंबनेल लगा सकते हैं। जैसे आप मेरी इस वीडियो में देख सकते हैं कैसे बनाते हैं YouTube वीडियो playlist, ठीक है। इस प्रकार से आपको वीडियो के अंदर ही ऐड करना पड़ेगा अपने थंबनेल को, ठीक है। फिर इसे लगाने के लिए दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे पेंसिल का ऑप्शन, इस पर आपने क्लिक करना है। इसके बाद में आप देख सकते हैं जहाँ पे भी आपने वो जहाँ पे भी आपने थंबनेल लगाया है वीडियो में तो उसे ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है, जैसे मैं आपको वीडियो में करके दिखा रहा हूँ। फिर आपको यहाँ से डन कर देना। यहाँ पे दोस्तों आपने वीडियो का टाइटल लिखना है एक अच्छा, ठीक है, और दो आपको हैशटैग ज़रूर लगाने हैं। एक तो दोस्तों हैशटैग short और दूसरा हैशटैग वाई टी short. ये दो हैशटैग तो आपने ज़रूर लगाने हैं और एक दो आप वीडियो से संबंधित भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं अनलिस्टेड में आपको वीडियो को upload करना है, ठीक है, ताकि आप वाई टी स्टूडियो में जाके इसका बाकी का कार्य पूरा कर सके, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपने जो टाइटल रखा उसको आप कॉपी कर ले, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ से आप वीडियो को upload कर दे। इसके बाद में दोस्तों आपको वाई टी स्टूडियो को ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। YouTube स्टूडियो होता है जो चैनल को मैनेज करने के लिए होता है। अगर ऐप डाउनलोड नहीं है तो आप कर लेना उसको डाउनलोड, ठीक है। ये कुछ इस प्रकार से ओपन होगा, ठीक है। यहाँ से आप वीडियो को निकाल लेना। यहाँ पे आपकी सारी वीडियो आ जाएगी, जो बड़ी वीडियो हो वो भी आ जाएगी, छोटी वीडियो भी आ जाएगी, लाइव और playlist सब, ठीक है। यहाँ से आपको short video निकालनी है जो आपने पोस्ट की है, ठीक है, वो यहाँ पे आपको सबसे ऊपर मिल जाएगी। इसके बाद में देख सकते हैं यहाँ पे तीन डॉट पे आपने क्लिक करके इस वीडियो को एडिट करना, ठीक है। इस एडिट के ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है। इसके बाद में इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिखना है, ठीक है। या आपने टाइटल जो आपने कॉपी किया था उसको पेस्ट कर सकते हैं, अगर नॉर्मल ही वीडियो है, कोई नॉर्मल ही आपका टाइटल है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आप वीडियो के बारे में लिखना होता है, ठीक है। कुछ भी आप लिख सकते हैं जिस विषय पे आपकी वीडियो है। आप अपने सोशल मीडिया का लिंक दे सकते हैं, अदर वीडियो का लिंक दे सकते हैं। यहाँ पे आप हैशटैग का प्रयोग कर सकते हैं, किसी दूसरे चैनल को यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। आपको ये स्क्रीन पे जितने भी हैशटैग दिख रहे हैं इनको हर short video में upload करते समय डिस्क्रिप्शन में ऐड करें और इनको टैग में भी ऐड करें, इससे भी बढ़ने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिखने के बाद में इस तीर के निशान से आप बैक हो जाना, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अगर आपकी वीडियो बच्चों के लिए है तो इसको येस कर दे, अगर बच्चों के लिए नहीं है तो नो कर दे, ठीक है। अगर दोनों के लिए है तो इसको ऐसे ही छोड़ देना, कुछ भी करने की जरूरत नहीं। अब हमें इस वीडियो में टैग लगाने के लिए और इसकी कैटेगरी सेलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एक कैटेगरी का ऑप्शन है, ठीक है, इसको आपने क्लिक करना है। इसके बाद में जिस विषय पे आपकी वीडियो है, जैसे आपकी वीडियो गेमिंग है या टेक्नोलॉजी से संबंधित है, म्यूजिक है, कॉमेडी है, इस प्रकार से आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी कैटेगरी की, अगर जिस कैटेगरी की आपकी वीडियो है उसी पे आपने ओके करके यहाँ पे डन कर देना है। ये ऑप्शन दोस्तों आपके लाइक है जो उनको छुपाने के लिए होता है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप टिक मार्क कर दोगे तो आपके लाइक सबको दिखेंगे, अगर टिक मार्क हटा दोगे तो किसी को नहीं दिखेंगे, ठीक है। अगर आपके short video पे कम लाइक आते हैं तो इनको छुपा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में ऊपर आप देख सकते हैं दोस्तों वीडियो के व्यू बढ़ाने के लिए ये सबसे ज़रूरी है टैग लगाने, ठीक है। ये short video में भी ज़रूरी होता है दोस्तों, और जो बड़ी वीडियो होती है उनमें भी बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है। यहाँ पे आप अपनी वीडियो से संबंधित टैग लगा सकते हैं। जिस प्रकार से दोस्तों हम वीडियो का टाइटल रखते हैं इसी प्रकार से आप यहाँ पे टैग रख सकते हैं, ठीक है। टाइटल में तो हम सिर्फ सौ अक्षर का कोई भी टाइटल रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे लेकिन आप काफ़ी सारे टैग लगा सकते हैं अपनी वीडियो से संबंधित, ठीक है। जब कोई वीडियो को सर्च करता है तो इनके कारण ही आपकी वीडियो YouTube दिखाता है, ठीक है। अगर आप कोई short video upload करते हैं तो मैंने जो स्क्रीन पे हैशटैग दिखाए थे उनको भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। टैग लगाने के लिए आपको यहाँ पे कुछ लिखना है और इसके बाद में इस तीर के निशान पे आपने क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपका टैग लग जाएगा, ठीक है। इसके बाद में इस तीर के निशान पे क्लिक करके आपने बैक करना है, ठीक है। और इसके बाद में आपने अनलिस्टेड में वीडियो upload की है तो आप पब्लिक कर देना और पब्लिक करने के बाद में यहाँ से सेव कर देना। इस प्रकार से दोस्तों अगर आप अपनी short video या लॉन्ग वीडियो upload करते हैं पूरा कार्य करके, जो आप वीडियो सीधी ही upload करते हैं उनसे ज़्यादा व्यू आएगी, ठीक है, और वायरल भी हो सकती है, लाखों करोड़ों व्यू भी आ सकते हैं। तो इस प्रकार से वीडियो को upload कर सकते हैं आप सही तरीके से। दोस्तों आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, ठीक है। YouTube के बारे में सीखने के लिए ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।